हम पढ़ रहे हैं Basic Mathamatics और Basic Mathamatics में हमने लास्ट क्लास में स्टार्ट किया था आपका कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में हमने देखा था आपका कार्टेशियन plane देखा था, स्लोप देखा था, स्ट्रेट लाइन देखा था और intersection ऑफ पॉइंट देखा था। ये हमने बात की थी लास्ट क्लास में। नाउ कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री को हम आगे बढ़ाते हैं और नेक्स्ट जो हम देखने जा रहे हैं that is parabola. ये क्या होता है Parabola, वो आज की क्लास में जानेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास Parabola. Parabola देखिए क्या होता है Parabola. देखिए कोई भी इक्वेशन, कोई भी इक्वेशन जिसमें आपका y की मैक्सिमम पावर, y की मैक्सिमम पावर कितनी हो, टू हो। कोई भी इक्वेशन जिसमें y की मैक्सिमम पावर कितनी हो, टू हो, या x की मैक्सिमम पावर, उसी इक्वेशन में अगर आपकी y की मैक्सिमम पावर टू है और आपका x की मैक्सिमम पावर वन है, तो वो इक्वेशन कैसी होगी, वो इक्वेशन होगी Parabola. या एक तो बात ये, या हो सकता है आपका कि उस इक्वेशन में आपका x की मैक्सिमम पावर, x की मैक्सिमम पावर कितनी हो, टू हो, x की मैक्सिमम पावर टू हो और y की, y की मैक्सिमम पावर कितनी हो उस इक्वेशन में वन हो, तो उस इक्वेशन को क्या कहेंगे, Parabola कहेंगे। वो इक्वेशन कैसा रिप्रेजेंट करेगा, कैसा कर्व बनाएगा, Parabola curve बनाएगा, ठीक है। नाउ लेट अस सपोज एक एग्जांपल लेते हैं और एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं, ठीक है। तो एग्जांपल लेते हैं y is equal to a into x, a into x, जिसमें y की मैक्सिमम पावर कितनी है, y की मैक्सिमम पावर है टू और x की मैक्सिमम पावर कितनी है, x की मैक्सिमम पावर है वन। और जो यहाँ पे a दिख रहा है, a एज अ कांस्टेंट है, a कैसा है, कांस्टेंट है। कांस्टेंट मतलब फिक्स वैल्यू। A क्या है, कांस्टेंट की तरह ट्रीट कर रहा है। और आपको ग्राफ ड्रॉ करना है, आपको इस इक्वेशन का ग्राफ ड्रॉ करना है। तो इस इक्वेशन की कर्व कैसे बनेगी, पहली बात तो ये कर्व बनेगी, क्यों, क्योंकि y की मैक्सिमम पावर कितनी है टू और x की मैक्सिमम पावर कितनी है, मतलब यहाँ पे टू डिग्री आ रहा है, इस इक्वेशन में टू डिग्री आ रहा है, तो ये कर्व बनेगी, हंड्रेड परसेंट कर्व बनेगी। स्ट्रेट लाइन नहीं बनेगी क्योंकि स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन होती है y is equal to m x plus c, जिसमें x की मैक्सिमम पावर वन होती है, y की मैक्सिमम पावर वन होती है। अगर दोनों की मैक्सिमम पावर वन हो तभी जाके स्ट्रेट लाइन बनती है। यहाँ पे तो y की मैक्सिमम पावर कितनी है टू, मतलब इस इक्वेशन में मैक्सिमम पावर कितनी है, मैक्सिमम पावर टू है, तो ये पक्का स्ट्रेट लाइन नहीं बनेगी, ठीक है। ये बात है, ये स्ट्रेट लाइन नहीं बनेगी, ये क्या बनेगी, कोई कर्व बनेगी, ठीक है। नाउ देखिए मुझे इसका कर्व ड्रॉ करना है, मुझे इसका कर्व ड्रॉ करना है, ये y axis है, ये x axis है, मुझे इसका कर्व ड्रॉ करना है। तो मैंने इसका कर्व ड्रॉ किया तो भाई कुछ एक बात देखो पहले आप, y is equal to a x है, तो इसका स्क्वायर अगर मैं इस साइड चढ़ाऊंगा तो क्या आएगा, वैल्यू दो आएगी, दो वैल्यू आएगी। अगर x की कोई एक वैल्यू मैं पुट करूं यहाँ पे इस इक्वेशन में x की कोई एक वैल्यू रखूं तो y की मुझे कितनी वैल्यू मिलेगी, मुझे दो वैल्यू मिलेगी, मतलब एक नेगेटिव मिलेगी एक पॉजिटिव मिलेगी। तो y की दो वैल्यू मिलेगी x की एक वैल्यू पे। मतलब मतलब कुछ ऐसा है कि भैया अगर आप x की एक पॉइंट, कोई भी पॉइंट यहाँ पुट करोगे इस इक्वेशन में तो y की दो वैल्यू मिलेगी, एक आपको पॉजिटिव में मिलेगी और इसमें एक नेगेटिव में मिलेगी, ठीक है। एक ही x पे y की दो वैल्यू मिलेगी। ऐसे ही आप कुछ और x पुट करो, वहाँ पे आपको कुछ और मिलेगा, यहाँ पे कुछ और मिलेगा, मतलब ऐसे ही पुट करते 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 आपको पूरी इक्वेशन मिलेगी। और एट द एंड आप जब बहुत सारी बहुत सारी क्या आप x की वैल्यू डालोगे और y की वैल्यू मिलेगी, आप उस पॉइंट को प्लॉट करोगे ग्राफ में तो एट द एंड आपको कुछ ऐसा मिलेगा, ऐसा कुछ मिलेगा। और इस इक्वेशन को, इस इक्वेशन के थ्रू हमें क्या मिला, ये कर्व मिला। और इस कर्व को मैं कहता हूँ Parabola. इस कर्व को मैं क्या कह रहा हूँ, इस कर्व को कह रहा हूँ मैं Parabola. नाउ आपको बहुत आसानी से आप ये कर्व बना लोगे, इतना आपको करने की जरूरत नहीं, इतना आपको प्लॉट करने की जरूरत नहीं, इतना पॉइंट लगाने की जरूरत नहीं। आपको क्या करना है, आपको डायरेक्ट ये देखना है कि भैया आपका जो भी कर्व है, जो कर्व आप प्लॉट कर रहे हो Parabola का कर्व है, पहली बात ये Parabola का कर्व है, और इसमें जो जिसकी भी पावर वन हो, इस इक्वेशन में जिसकी भी पावर वन हो, मतलब जिसकी भी मैक्सिमम पावर वन हो, उसके सिमेट्री आप Parabola का कर्व बना दो, उसके सिमेट्री आप Parabola का कर्व बना दो। यहाँ पे इस इक्वेशन में किसकी मैक्सिमम पावर वन है, x की मैक्सिमम पावर वन है, तो x ये रहा, तो इसके सिमेट्री, इसके सिमेट्री आप Parabola कर्व बना दो। तो भैया लो इसके सिमेट्री Parabola कर्व बना दिए। देखो हमें इतना करने की जरूरत नहीं है कि एक पॉइंट पर प्लॉट करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट आप करो, कोई दिक्कत नहीं है, डायरेक्ट आप ड्रॉ करो, ठीक है। ये Parabola, ठीक है। नाउ नाउ देखिए नेक्स्ट आपको जो Parabola की फोर स्टैंडर्ड होती है वैल्यू वो दिखाता हूँ आपको। Parabola की standard value, standard value of parabola, four standard value है, कौन कौन सी है वन बाय वन हम देखते हैं। तो फर्स्ट वन है आपका y square is equal to four a x, y square is equal to four a x, y square is equal to four a x. यहाँ पे x की मैक्सिमम पावर कितनी है वन, और ये जो आपको ये दिख रहा है ये पार्ट एज अ कांस्टेंट है, four a as a constant है। फोर ए क्या है, कांस्टेंट है, ठीक है। और ये आपको सबसे पहले देखो, ये y की स्टैंडर्ड आपकी इक्वेशन है, ठीक है। यहाँ पे y की मैक्सिमम पावर टू है और x की मैक्सिमम पावर कितनी है, वन है, तो ये पक्का ये Parabola है, Parabola है। तो आप इसका ग्राफ ड्रॉ कर सकते हो आराम से। अभी मैंने जैसे बताया कि भैया जिसकी हाईएस्ट पावर कितनी हो, वन हो, उसके सिमेट्री आप Parabola ड्रॉ कर दो, ठीक है। भैया यहाँ पे हाईएस्ट पावर x की क्या है, वन है, तो x के सिमेट्री में Parabola ड्रॉ कर रहा हूँ। x तो इधर होता है, y इधर होता है, भैया x के सिमेट्री में Parabola ड्रॉ कर रहा हूँ। कुछ सिमेट्री ड्रॉ करना है तो जैसा ऊपर वैसा ही नीचे। तो ये किसकी इक्वेशन है, आपकी Parabola की इक्वेशन थी जिसका हमने कर्व ड्रॉ कर दिया, ठीक है। Y square is equal to four, ठीक है, y square is equal to four x, ये आपका x डैश है, ये आपका y डैश है। नाउ ये आपकी थी पहली इक्वेशन, पहली standard equation. Next standard equation दिखाता हूँ आपको। Next standard equation is y square is equal to minus four a x, minus four a x. अब देखो पिछले वाले केस में यहाँ प्लस था, नाउ अब बात कर रहे हैं माइनस की। तो देखो इसका ग्राफ आप कैसे प्लॉट करोगे, तो देखो मैंने कहा जिसकी मैक्सिमम पावर वन हो, जिस इस इक्वेशन में सबसे पहले देखो Parabola, Parabola है कि नहीं है, ठीक है। तो Parabola है, क्यों? क्योंकि इसकी y की मैक्सिमम पावर टू है और x की मैक्सिमम पावर कितनी है, वन है, मतलब स्क्वायर है और वन है, मतलब पावर टू और पावर वन दोनों है। तो अगर ये है तो भैया आपका ये Parabola, Parabola है तो इसका कर्व कैसे ड्रॉ करो, कर्व ऐसे ड्रॉ करोगे, देखो मैंने बताया जिसकी मैक्सिमम पावर वन हो उसके सिमेट्री कर्व ड्रॉ कर दो। यहाँ पे मैक्सिमम पावर किसके है, वन, एक्स के, एक्स के ऊपर मैक्सिमम पावर वन है, पर एक्स यहाँ किसमें, नेगेटिव में है, तो नेगेटिव का एक्स किधर होता है, इस साइड होता है। तो आप इधर इस साइड आप सिमेट्री कर्व ड्रॉ करो भैया, इस साइड, ये कुछ Parabola का इक्वेशन, ठीक है, y square is equal to minus, ठीक है। तो y इसकी जो कर्व बनेगी इधर प्लॉट होगी, ठीक है ना। आपको थर्ड, थर्ड दिखाता हूँ, थर्ड इक्वेशन, थर्ड देखिए x square is equal to four a y, x square is equal to four y. Now इस केस में आपका x की मैक्सिमम पावर कितनी है, x की मैक्सिमम पावर है टू और y की मैक्सिमम पावर है वन, तो ये पक्का Parabola है, ठीक है। इक्वेशन में स्क्वायर भी है और वन भी है, तो ये Parabola है। Parabola है तो भैया इसका कर्व ड्रॉ करो। कर्व कैसे ड्रॉ करोगे, कर्व देखो मैं ड्रॉ करके दिखा रहा हूँ। मैंने बोला जिसके सिमेट्री, सॉरी जिसकी पावर वन हो, जिसकी पावर वन हो उसके सिमेट्री आप कर्व ड्रॉ करोगे Parabola की। तो भैया आप ये देखो किसकी मैक्सिमम पावर वन है, तो भैया y की मैक्सिमम पावर वन है और y यहाँ पॉजिटिव का है, ठीक है। पॉजिटिव की मैक्सिमम पावर वन मतलब पॉजिटिव का होता है ऊपर होता है, मतलब इसके सिमेट्री मुझे Parabola कर्व ड्रॉ करना है, तो बस ये कुछ आपका Parabola कर्व होगा, ठीक है, ये Parabola कर्व है इसका। नाउ नेक्स्ट दिखाता हूँ आपको, next equation, next and fourth equation is x square is equal to minus four a y, x square is equal to minus four a y. Now मुझे इसका कर्व ड्रॉ करना है, तो देखो इसका मुझे कर्व ड्रॉ करना है, ठीक है। तो देखिए इसका कर्व ड्रॉ करना है तो यहाँ पे आप पहली बात ये देखिए कि भैया y की मैक्सिमम पावर कितनी है, वन, तो भैया y के सिमेट्री कर्व बनेगा, y के सिमेट्री कर्व बनेगा और y यहाँ कैसा है, नेगेटिव में है, तो नेगेटिव साइड आप सिमेट्री कर्व बनाए, तो नेगेटिव साइड सिमेट्री में कर्व बना रहा हूँ, नेगेटिव साइड सिमेट्री कर्व, ये आपकी Parabola की इक्वेशन, ठीक है, इसकी ये कर्व बनेगी, इसका मैं लिख दूँ y square equal to minus, ठीक है, ये इसकी इक्वेशन, ठीक है ना। ये बात थी हमारी कुछ four standard equation of parabola, ठीक है। कुछ क्वेश्चन करते हैं और समझते हैं इन चीज़ों को और अच्छे तरीके से। लेट अस सपोज मैं आपको कुछ एग्जांपल देता हूँ। लेट अस सपोज ये है आपका k square is equal to half m square, मतलब काइनेटिक एनर्जी की इक्वेशन क्या होती है, half m v square. Kinetic energy क्या होता है, हाफ एम वी स्क्वायर। आपको मुझे इसको प्लॉट करके दिखाना है, कौन से ग्राफ में मुझे प्लॉट करके दिखाओ इसको, के और वी, के वी ग्राफ में इसको प्लॉट करके दिखाओ। अगर मैं इसको के वी ग्राफ में इसको प्लॉट करूंगा तो भैया जो ये पार्ट आपको दिख गया, ये part as a constant treat करेगा। और देखो यहाँ वी स्क्वायर है और के है, मतलब ये Parabola की इक्वेशन है, Parabola की इक्वेशन है और ये कांस्टेंट है। मुझे तो के वी के प्लॉट, प्लॉट करना है ना, के वी में प्लॉट करना है। तो भाई आप ये देखो, इसको मैं ऐसे लिख दूं, v square is equal to two k upon में एम, टू के अपॉन में एम, जिसमें आपका ये क्या है, एज अ कांस्टेंट है, और आपको ड्रॉ करना है किसके अकॉर्डिंग, आपको इसका कर्व ड्रॉ करना है। तो मैंने बोला भैया जिसकी मैक्सिमम पावर वन हो, जिसकी मैक्सिमम पावर वन हो उसके सिमेट्री आप कर्व ड्रॉ करो Parabola की। जिसकी मैक्सिमम पावर वन हो तो उसकी सिमेट्री कर्व ड्रॉ करो Parabola की। भैया आपका के किधर है, ये रहा ऊपर, तो भैया आपको इसके सिमेट्री Parabola का कर्व ड्रॉ करना है, तो बस ड्रॉ कर दो। ये Parabola कर्व है किसका, केवी का ग्राफ हो गया ये स्क्वायर, ठीक है। आपका ये इक्वेशन है किसकी, Parabola की इक्वेशन है, और आपको कर्व जब प्लॉट करोगे तो कुछ ऐसा प्लॉट, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, एक दो क्वेश्चन और लेते हैं फटाफट।
एक और एग्जांपल देखिए, लेट अस सपोज मैं लेता हूँ u is equal to half k x square, ठीक है, u is equal to half k square. मुझे इसका कर्व प्लॉट करना है, मुझे इसका कर्व प्लॉट करना है तो देखियो सबसे सिंपल भी जैसे हम कर रहे हैं वैसे फटाफट कीजिए। तो मुझे इसका कर्व ड्रॉ करना है, पहले देखिए Parabola है कि नहीं है। मुझे कर्व प्लॉट करना है u और x के बीच में। तो पहले आप देखिए ये Parabola है कि नहीं। तो भैया Parabola है, क्यों? क्योंकि ये एज अ कांस्टेंट ट्रीट हो रहा है और ये आपका x और u के बीच में आपको कर्व ड्रॉ करना है। तो कर्व ड्रॉ करना है तो x की मैक्सिमम पावर है टू और u की मैक्सिमम पावर है वन, तो मतलब ये Parabola की इक्वेशन है। Parabola की इक्वेशन है भैया ड्रॉ करो। मैंने कहा जिसके सिमेट्री, जिसके सिमेट्री ड्रॉ करोगे उसकी हाईएस्ट पावर कितनी होनी चाहिए, वन होनी चाहिए। तो देखो u किधर है, u ऊपर है, तो मतलब ऊपर ड्रॉ होगा और इसकी हाईएस्ट पावर कितनी है, वन है, ठीक है। और ऊपर से देखो ये नेगेटिव है, ये नेगेटिव, आप इसको ऐ-, ऐसे ठीक करके लिख लो, x square is equal to minus two, minus two upon में k is equal to, is equal to u, equal to u, u, ठीक है। ये आपका कुछ ऐसा है। मुझे इसका कर्व प्लॉट करना है तो मैं कैसा प्लॉट करूंगा, देखो ये नेगेटिव है, u किस में है, नेगेटिव में है, तो नेगेटिव में है तो भैया इसका कर्व कुछ नीचे प्लॉट होगा और किधर होगा, नेगेटिव में है तो ये आपका इसका कर्व, ठीक है। ये किसका इक्वेशन है, Parabola की इक्वेशन है, किसकी, लिखो यहाँ पे x u equal to minus half k x square, किसके इक्वेशन है, u equal to minus half k x square, जिसका ये कर्व हमने प्लॉट किया। नाउ नेक्स्ट बात करते हैं हम, नाउ नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लेट्स सपोज कोई और एग्जांपल लेते हैं, h is equal to half, half g t square, h is equal to half g t square. मुझे कर्व प्लॉट करना है किसके किसके बीच में, मुझे कर्व प्लॉट करना है h और t के बीच में कर्व प्लॉट करना है, ठीक है, h और t के बीच में मुझे कर्व प्लॉट करना है इस इक्वेशन का। तो आप पहले देखो ये Parabola है कि नहीं, हाँ भाई ये Parabola, अगर h और t के बीच में कर्व प्लॉट करना है तो ये एज अ कांस्टेंट ट्रीट होगा, ये पार्ट एज अ कांस्टेंट है और इसकी मैक्सिमम पावर टू है और वन है, मतलब मैक्सिमम पावर टू भी है और वन भी है और ये कांस्टेंट। तो भैया आपका ये क्या है, Parabola की इक्वेशन है, Parabola की इक्वेशन है तो भैया ड्रॉ कर दो, तो ड्रॉ कर दिया। तो भैया एक काम करो, इसको पहले ऐसे लिख लो, equal to two into h upon में जी, ठीक है। अब नाउ इसको देखो, ये आपको टी और एच के बीच में आपको कर्व प्लॉट करना है और ये Parabola है, ये Parabola है और Parabola है तो आपको पता है Parabola भैया जिसकी हाईएस्ट पावर वन उसके सिमेट्री आप Parabola की कर्व ड्रॉ करो। तो भैया यहाँ देखो किसकी हाईएस्ट पावर वन है, तो भैया यहाँ पावर वन है आपकी एच की, एच की मैक्सिमम पावर वन है, तो इसके सिमेट्री आप Parabola की कर्व ड्रॉ कर दो। एच ऊपर है तो और ये पॉजिटिव में है, पॉजिटिव मतलब ऊपर, ये आपकी Parabola की, ठीक है। लिखो h square equal to half, ये इसकी क्या होगी, ये इसकी कर्व होगी। नाउ नेक्स्ट बात करते हैं हम, नेक्स्ट बात करते हैं। देखिए और देखिए अगर ये नेगेटिव में होता, अगर ये नेगेटिव में होता, अगर मत सोचो समझो अगर ये नेगेटिव होता तो भैया कर्व नीचे प्लॉट होता, ठीक है। नेगेटिव होता तो भैया ये नेगेटिव होता और कर्व किधर प्लॉट होता, नीचे, मतलब नीचे की साइड। भैया जिसकी आप मैक्सिमम पावर वन है वो नेगेटिव में है, नेगेटिव किधर है, नीचे, भैया आप नीचे प्लॉट, जब नेगेटिव होता तब, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लेट अस सपोज कोई एग्जांपल लेते हैं। Let us suppose h is equal to h equal to U T plus half G T square, U T plus half G T square, ठीक है। मुझे इसका कर्व प्लॉट करना है, मुझे इसका कर्व प्लॉट करना है, ठीक है। तो भैया आपको इसका कर्व किस किस के बीच में प्लॉट करना है वो भी देख लो। आपको इसका कर्व प्लॉट करना है एच और टी के बीच में, एच और टी के बीच में इसका कर्व प्लॉट करना है। नाउ एच और टी के बीच में इसका कर्व प्लॉट करना है तो आप देखो, अगर सोचो अगर ये सिर्फ इतना होता, सिर्फ ये होता, ये पार्ट होता, ये नहीं होता, मतलब होता h square equal to half G T square. अगर ये सिर्फ इतना होता तो मुझे पता है अभी हमने लास्ट क्वेश्चन जो किया, मतलब इसका कर्व कुछ ऐसा बनता है ना, इसका कर्व कुछ ऐसा बनता अगर सिर्फ इतना होता तो। पर इस केस में इतना तो है ही नहीं, अभी ये भी तो ऐड है इस केस में। अगर सिर्फ ये होता, सिर्फ ये होता तो मैं इसका कर्व इतना प्लॉट कर देता और छोड़ देता, हो गया मेरा कर्व प्लॉट हो गया। बट इस केस में हमारे इस क्वेश्चन में ये एक्स्ट्रा है, भैया ये भी लेना पड़ेगा। ये कैसे लोगे, ये कैसे कैलकुलेट करोगे, फिर उसका ग्राफ बन के क्या आएगा, अब वो देखो।
तो देखिए, तो मैं क्या करूँगा, लेट सपोज मैं let, let h is equal to zero, मैं क्या करूँगा, एच जीरो पुट करूँगा। एच जीरो पुट किया और मैंने टी की वैल्यू फाइंड कर ली। एच जीरो पे मैंने क्या किया, टी की वैल्यू फाइंड कर ली और की, क्या टी की वैल्यू आई इस इक्वेशन के थ्रू, एच मैंने रखा जीरो और टी की वैल्यू मैंने फाइंड की half G T square, half G T square, ठीक है। मैंने टी कॉमन लिया, टी कॉमन लिया तो बचा u plus half G T, u plus half G T. Now एक बार मैं इसको टी की वैल्यू इसको इधर भेज दूंगा तो टी की वैल्यू आएगी जीरो, और एक बार मैं इसको इधर भेजूंगा तो ये बचेगा आपका u plus half G T is equal to zero, और आपका होगा ये आपका कुछ half G T is equal to minus U, और ये आपका बनता है टी की वैल्यू निकाल लेंगे इसमें से तो कुछ बनेगा आपका t is equal to minus U, two ऊपर जाएगा, two U by G, two U by G. देखिए टी की दो वैल्यू आ गई, टी की दो वैल्यू, एक वैल्यू आई टी की जीरो और दूसरी वैल्यू आई टी की two U minus two U by G. ये टी की दो वैल्यू हमारे पास आ गई। नाउ इस टी की दो वैल्यू आ गई, अगर सोचो पहला सिर्फ इतना होता तो हमारा ग्राफ जो प्लॉट होता ये होता सिर्फ, बट अब ये टी की दो वैल्यू आई, टी कौन सा एक्सिस पे, टी एक्स एक्सिस पे, मतलब टी आपके हॉरिजॉन्टल लाइन पे है, टी हॉरिजॉन्टल है तो इसका मतलब टी जीरो और आपकी दूसरा पॉइंट क्या है टी ए, ये दो पॉइंट आए आपके टी जीरो और आपका एक और पॉइंट आया कौन सा, minus two U by G, T की वैल्यू यही है minus two U by G. और मुझे अब कर्व प्लॉट करना है, मैं कर्व कैसे प्लॉट करूँगा देखो, तो भैया आपका जो कर्व होगा ना बस इसी के अकॉर्डिंग प्लॉट होगा, बस आप Parabola इसको पकड़ के प्लॉट करो, ये आपका Parabola के इक्वेशन, ठीक है, ये आपकी इस इक्वेशन की ये कर्व है, ठीक है। अगर सिर्फ इतना होता तो मेरा कर्व ये होता, बट ये इतना है नहीं, ये कुछ ऐड है तो मुझे कुछ सॉल्व करना पड़ा और इसका जो फाइनली कर्व आया कुछ ये आया, ठीक है। और टाइम कभी नेगेटिव में नहीं होता, ठीक है, टाइम नेगेटिव में नहीं होता है तो हम इस साइड के ग्राफ को ऐसे नहीं दिखाते, इसको हम डॉटेड लाइन में दिखाते हैं, ठीक है। इसीलिए आपने देखा होगा ग्राफ जो होगा डॉटेड लाइन होगा, तो डॉटेड लाइन इसीलिए है क्योंकि भैया आपका कर्व तो कुछ ऐसा ही बना है, बट हमारा कभी भी, हमारा कभी ये टाइम का हॉरिजॉन्टल लाइन टाइम का है तो टाइम कभी भी नेगेटिव में नहीं होता, नेगेटिव में नहीं होता तो भैया उसको हम किस में रिप्रेजेंट करते हैं, डॉटेड लाइन में। तो हम किस में रिप्रेजेंट कर रहे हैं, डॉटेड लाइन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए।
H is equal to U T minus half G T half G T square. हाँ प्लस था, यहाँ माइनस है। सोचो अगर सिर्फ, अगर सिर्फ इतना होता, सिर्फ इतना ही होता, हमारा जो कर्व प्लॉट होता, हमारा जो कर्व कैसा प्लॉट होता, हमारा कर्व नेगेटिव में जाता, मतलब हमारा कर्व कुछ ऐसा प्लॉट, हमारा कर्व कुछ ऐसा प्लॉट होता। पर ये ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, बट इसमें कुछ ऐड है, इसमें कुछ ऐड है तो हमें क्या करना पड़ेगा भैया, हमें देखना पड़ेगा ये है कि टी की वैल्यू किस किस पे लाई कर रही है आपकी। तो देखो कैसे फाइंड करोगे टी की वैल्यू, तो let h is equal to zero, h zero पे देखो zero is equal to T minus half G T square, आपका टी कॉमन लो, टी कॉमन लेने पे आता है आपका U plus half half G T, जिसमें आपकी टी की वैल्यू क्या आएगी, एक बार एक बार जीरो आएगी, सेकेंड टाइम आप जब इसको टी की वैल्यू ये टी उधर भेज दोगे तो ये जीरो हो जाएगा, इधर बचेगा half half T is equal to zero. T की वैल्यू यहाँ से निकालो, टी की वैल्यू निकालने पे आती है आपकी आ, आपकी आती है T is equal to plus two U by G, ये टी की वैल्यू आई टी। तो टी की दो वैल्यू है, एक ये वैल्यू है, एक ये वैल्यू, टी की दो वैल्यू ना मुझे ग्राफ प्लॉट करना है किसके बीच में, एच और टी के बीच में मुझे ग्राफ प्लॉट करना है। ना देखो टी की दो वैल्यू है, एक आई है टी की पॉजिटिव में, मतलब दोनों मतलब जीरो के इसी साइड है, दोनों जीरो के इस साइड है, ठीक है, दोनों जीरो के इस साइड है, एक है जीरो पॉइंट पे, जीरो पे, और दूसरा कुछ यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे और यहाँ पे। नाउ नाउ देखिए ये वैल्यू आपकी क्या है, टू you बाई जी, और ये क्या है, जीरो जीरो, ठीक है। मुझे ग्राफ प्लॉट करना है, मुझे ग्राफ अब प्लॉट करना है, तो भैया आप इसके अकॉर्डिंग ग्राफ प्लॉट करो। और आप देखो ये किसमें है, नेगेटिव में। पहली बात यहाँ देखो नेगेटिव है, नेगेटिव है तो मतलब नीचे आपका ग्राफ जो प्लॉट होगा नीचे प्लॉट, मतलब एच भैया हमें पता है ये टाइम कभी नेगेटिव में नहीं होता, तो इधर डॉटेड लाइन, इधर मैं ले रहा डॉटेड लाइन, ये आपका क्या है Parabola का होगा, एक Parabola की इक्वेशन की क्या होगी, कर्व होगी, ठीक है। आपका एच क्या है एक, ठीक है। नाउ नेक्स्ट नेक्स्ट देखिए V is equal to T minus T square, T minus T square. मुझे इसका कर्व प्लॉट करना है, मुझे इसका कर्व प्लॉट करना है। तो देखो अगर सोचो सिर्फ ये ना होता, अगर ये नहीं होता, ये नहीं होता तो मेरा जो कर्व प्लॉट होता है, मेरा कर्व कुछ ये ऐसा प्लॉट, अगर ये नहीं होता तो मेरा कर्व Parabola का कुछ ऐसा प्लॉट होता, पर यहाँ पे तो ये भी है, ये है तो मैं क्या करूँगा, मैं क्या करूँगा, मैं पुट करूँगा let v is equal to zero, और v zero पे आपका आता है t माइनस टी स्क्वायर, और t कॉमन लो, t कॉमन लेते हैं वन माइनस टी, तो एक बार आपकी t की वैल्यू जीरो आएगी और एक बार t की वैल्यू क्या आएगी, एक बार t की वैल्यू जीरो आएगी और दूसरी बार आप चेक करोगे तो t की वैल्यू आएगी आपकी वन। तो एक बार t की वैल्यू जीरो और एक बार t की वैल्यू ना, मुझे ग्राफ प्लॉट करना है किस किस के बीच में, v और t के बीच में मुझे ग्राफ प्लॉट करना है, v ये रहा, t ये रहा, ठीक है, मुझे ग्राफ प्लॉट करना है। देखो अगर ये सिर्फ इतना होता तो मेरा ग्राफ ये प्लॉट होता, मतलब नीचे की साइड प्लॉट होता, बट ये ऐड है तो भैया ऐड है तो हमने दो वैल्यू फाइंड कर ली, एक है आपकी जीरो और एक है वन, ठीक है, और इनके बीच में आपका ग्राफ प्लॉट होगा, मतलब कुछ ऐसा। टाइम इधर तो डॉटेड लाइन, ये आपका Parabola का is equal माइनस, सोचो अगर ये प्लस होता, यहाँ नेगेटिव की जगह ये प्लस होता तो मेरा ग्राफ कुछ ऐसा प्लॉट होता, ये आपका टी जीरो आता और टी एक जीरो और ये नेगेटिव आता, ये प्लस होता तो ये क्या होता, ये ऐसा कुछ होता, ये नेगेटिव आता, नेगेटिव आता तो मेरा पॉइंट कुछ यहाँ मिलता माइनस वन और ये जीरो, तो मेरा कुछ ग्राफ जो प्लॉट होता Parabola का कुछ ए प्लॉट, ये मेरा ग्राफ, ठीक है, ये आपका क्या होता, ग्राफ होता किसका, Parabola, ठीक है। अगर ये प्लस होता तो, बट अभी तो क्या है, नेगेटिव है, तो मैंने ये दोनों दिखा दिया, ठीक है ना। नेक्स्ट, नेक्स्ट जो है ये Parabola हमें जितना चाहिए था फिजिक्स में, हमें जितना पढ़ना है, हमें जितना चाहिए था हमने उतना देख लिया। हमें बस देखना है कि Parabola कैसा होता है, Parabola का कर्व कैसे बनता है, ठीक है। इससे ज़्यादा हमें ज़रूरत नहीं है फिजिक्स में, ठीक है। तब तक तो आप 11th में पढ़ ही लोगे, 11th में ही है आपका Parabola, ठीक है, conic section है जिसमें आपका Parabola है, Circle है, Ellipse है, सब आप पढ़ोगे आप 11th में इन डिटेल में, ठीक है। मैथ में जब आप पढ़ोगे तो बहुत डिटेल में पढ़ोगे, ठीक है। हमें यहाँ जितनी ज़रूरत है हमने उतना कवर कर लिया। नेक्स्ट जो टॉपिक की बात करते हैं, नेक्स्ट इज Ellipse. Ellipse देखिए, Ellipse से बात करते हैं, Ellipse का कुछ शेप होता है, आपको शेप दिखा रहा हूँ Ellipse का।
x y axis है, y axis है, ये आपका x axis है, ठीक है। Y axis और x axis का जो शेप होता है Ellipse का कुछ इस टाइप का होता है, ठीक है, इस टाइप का कुछ Ellipse का शेप होता है, ठीक है, जिसमें आपका ये पॉइंट, दो पॉइंट होते हैं, दो पॉइंट होते हैं और इस पॉइंट को कहते हैं फोकस। लेट us suppose इसको मैं कह रहा हूँ एफ वन और इसको कहता हूँ एफ टू, ठीक है। एफ वन और एफ टू, ये है फोकस वन, इसको कहते हैं फोकस पॉइंट, और ये focus two point, focus second point, ठीक है। ये फोकस, इसको कहते हैं फोकस पॉइंट। इसमें जो आपको ये लेंथ दिख रही है, ये लेंथ आपकी बी है, लेट सपोज कोई बी लेंथ है, ठीक है, और ये बी है तो नीचे वाला क्या होगा, माइनस बी होगा। लेट सपोज ये लेंथ आपका ए है, ये ए है, ये ए है तो इधर इधर कितना होगा, माइनस ए होगा। तो मैं इन कोऑर्डिनेट, अगर ये बी है तो ये कोऑर्डिनेट कितना होगा, ये कोऑर्डिनेट होगा आपका इस एक्सिस पे, इस पॉइंट पे आपका होगा जीरो बी, ठीक है। इस पॉइंट पे आपका कोऑर्डिनेट कितना होगा, जीरो बी, और इस पॉइंट पे इसका कोऑर्डिनेट क्या होगा, इस पे कोऑर्डिनेट कितना होगा, इस पॉइंट पे होगा आपका ए जीरो, इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या होगा, ए जीरो, ठीक है। नाउ देखिए इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट देखिए, इस कोऑर्डिनेट का कोऑर्डिनेट क्या होगा, इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट होगा आपका माइनस ए जीरो, ठीक है, और इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट होगा आपका जीरो माइनस, ठीक है। नाउ देखिए इसको कहते हैं, जो आपको ये एक्सिस दिख रही है इसको कहते हैं माइनर एक्सिस। ये जो आपको लेंथ दिख रही है ये होता है माइनर एक्सिस, इसको कहते हैं माइनर एक्सिस, इसको कहते हैं क्या, माइनर एक्सिस, माइनर एक्सिस। कहाँ से कहाँ तक है, एक्चुअली में यहाँ से आता है कि इस पॉइंट से, ये जो आपको पॉइंट दिख रहा है पॉइंट से इस पॉइंट तक, तो कहते हैं माइनर एक्सिस, ठीक है। ये आपका माइनर एक्सिस है, ठीक है, ये आपका माइनर एक्सिस है। और मेजर एक्सिस ये है आपका, मतलब इस पॉइंट से इस पॉइंट तक ये आपका क्या है, मेजर एक्सिस। इस पॉइंट को क्या कह रहा हूँ मैं, मेजर एक्सिस। इस पॉइंट को कह रहे हैं major axis, major axis, major axis है। और अगर ये अगर ये पूरा मेजर एक्सिस है तो इसका हाफ कितना होगा, इसका जो हाफ होगा, इसका जो हाफ होगा इसको कहते हैं सेमी मेजर एक्सिस। हाफ को कह रहा हूँ मैं semi major axis, semi major axis. तो ये है सेमी मेजर एक्सिस। अगर ये पूरा माइनर एक्सिस है, अगर इसको मैं कह रहा हूँ माइनर एक्सिस, तो इसके हाफ को क्या कहूँगा, सेमी माइनर एक्सिस। इसका जो हाफ होगा लेंथ वो होगा semi minor axis, semi minor, ठीक है, सेमी माइनर एक्सिस। ये आपका सेमी मेजर एक्सिस है और ये आपका सेमी माइनर एक्सिस है। नाउ देखिए Parabola के दो पॉइंट, आपका F1 और F2, ये आपका फोकस पॉइंट है। इस पॉइंट से आप किसी भी, मतलब let us suppose मैं आपको दिखा रहा हूँ, अगर आप ये देखिए, ये आपका अगर F1 से F2, F1 से F2 अगर आप देखो तो लेट अस सपोज ये कोई पॉइंट है, लेट अस सपोज ए पॉइंट है, ठीक है। इस ए पॉइंट में जो आप F, F1A plus F2A ये जोड़ोगे, लेट अस सपोज ये आया कुछ, कुछ ये लेंथ आई आपकी, लेंथ आई आपकी लेट अस सपोज P, ठीक है। मतलब इस वाले लेंथ को F1A और F2A इस लेंथ को जोड़ोगे तो लेट अस सपोज कोई लेंथ आई जुड़ के आई, जितनी भी लेंथ आई हमने उसको बोल दिया P लेंथ आई है, ठीक है। तो P लेंथ आई है, ये हर पॉइंट पे कांस्टेंट ही रहेगी। लेट अस सपोज कोई दूसरा पॉइंट लेता हूँ, लेट अस सपोज कोई ये पॉइंट मैंने यहाँ पे ले लिया, ठीक है, ये मैंने बोला ये B पॉइंट है, ठीक है, ये B पॉइंट है, और मैंने जब चेक किया तो भाई पता चला मुझे कि भाई F1B plus F2B ये भी लेंथ P ही आएगी। तो ये भी लेंथ कितनी आएगी, P ही लेंथ आएगी। जब आप F1B और F2B जब इन दोनों लेंथ को जोड़ोगे तो ये भी लेंथ क्या आएगी, P ही आएगी। आप कोई सा पॉइंट पकड़ो और इन दोनों फोकस पॉइंट से उस लेंथ को चेक करो उस पॉइंट पे, तो जो लेंथ आएगी ना आपकी P ही आएगी, मतलब कांस्टेंट लेंथ आएगी, मतलब वो चेंज नहीं होगी पूरे Ellipse में, ठीक है। आप यहाँ भी देख सकते हो, लेट अस सपोज कोई पॉइंट लिया मैंने, यहाँ लेता हूँ, ठीक है, इस पॉइंट लेट अस सपोज कोई पॉइंट लिया Q, Q पॉइंट लिया और इस पॉइंट में मैं चेक कर रहा हूँ, तो मैं चेक करूँगा भैया जो आपका ये लेंथ है और ये लेंथ है भैया सेम ही रहने वाली है, मतलब कुछ F one Q plus F two Q भैया सेम ही लेंथ रहने वाली है, मतलब वो भी लेंथ क्या आएगी, P रहेगी। ये क्या है, ये आपकी Ellipse की प्रॉपर्टी है। अगर कुछ ऐसी प्रॉपर्टी कोई कर्व शो कर रहा है तो वो कौन सा शेप है, वो Ellipse है, ठीक है। ये क्या है, Ellipse की प्रॉपर्टी है। नाउ एक बात काम करते हैं, इसको लिख लेते हैं, इसी चीज़ को प्रॉपर्टी लिख लीजिए इसकी, collection of all point, collection of all points in a plane, in a plane such that, such that, such that the sum, such that the sum of distance, sum of distance, sum of distance of each, of each point, of each point from, from two fixed point, मतलब टू फिक्स पॉइंट मतलब फोकस पॉइंट की बात कर रहा हूँ, two fix point, two fix point मतलब फिक्स पॉइंट से किसी भी सर, किसी Ellipse के किसी भी पॉइंट पे आप देखोगे तो वो सेम ही रहने वाली है, मतलब कांस्टेंट ही रहने वाली है, ठीक है। Two fix point in the plane is constant, क्या रहने वाली वो कांस्टेंट ही रहने वाली। अगर ऐसा कुछ आपको शो हो रहा है तो वो कैसा कर्व है, तो भैया आपका Ellipse है। ये क्या है, ठीक है ना। इसकी जो Ellipse की जो जनरल इक्वेशन होती है, Ellipse की जो जनरल इक्वेशन होती है वो होती है एक्स स्क्वायर अपॉन में A square is plus Y square upon में B square is equal to one. ये क्या है, Ellipse की जनरल इक्वेशन है, ठीक है। Ellipse की क्या है, ये जनरल इक्वेशन है। एक्स एक्स मतलब ये वाला एक्सिस आपका, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, और आप जो मैंने दिखाया था आपका, ये जैसे Ellipse की इक्वेशन है, ये मैंने बोला था ए है और ये मैंने बोला था बी है, ठीक है, ये आपका ए और बी, ठीक है, ये Ellipse की जनरल इक्वेशन है, ठीक है, हमें इससे ज़्यादा जानना नहीं है, ठीक है। और ये एफ वन और एफ टू आपका फोकस पॉइंट, ठीक है, फोकस पॉइंट है। हमें बस देखना था क्या होता है Ellipse, बाकी इन डिटेल में बहुत ज़्यादा डेप्थ में आप पढ़ोगे जब आप conic section मैथ में पढ़ोगे, ठीक है। हमें इससे ज़्यादा फिजिक्स में से जानना नहीं है क्या है, इतना ही जान गए बहुत है, ठीक है, बाकी हम मैथ में कवर करेंगे, ठीक है। Now basic Mathamatics of physics पढ़ रहे हैं, हमें जितना ज़रूरत है मैथ में, फिजिक्स में हमें सॉल्व करने के लिए, न्यूमेरिकल सॉल्व करने के लिए, फिजिक्स को समझने के लिए हमें जितना ज़रूरत है उतना ही पढ़ रहे हैं, ठीक है। नाउ नेक्स्ट बात करते हैं आपके Circle पे, Circle, नेक्स्ट बात करते हैं Circle. देखिए जब अभी आपने देखा जो ये फोकस पॉइंट, Ellipse के दो फोकस पॉइंट, ठीक है, अब अगर सोचो ये Ellipse के दो फोकस पॉइंट कभी जुड़ के एक पॉइंट बन गए, ये Ellipse के दो फोकस जो पॉइंट आपको दिख रहे हैं, ये दो फोकस पॉइंट अगर एक मिल गए तो भैया ये आपका क्रिएट जो ग्राफ करेगा ना, जो क्रिएट कर्व करेगा वो Circle होगा। मतलब ये कि आपका दोनों फोकस पॉइंट क्या हो गया, मैच हो गया, फिर वो special case क्या होगा, Circle होगा। मतलब Ellipse का special case क्या है, तो भैया जो Circle की जो जनरल इक्वेशन होती है वो होती है आपकी x square plus y square is equal to A square. ये Circle की क्या है, जनरल इक्वेशन है। और Circle का जो कर्व होता है ठीक है, ये Circle का शेप है, ठीक है। नाउ इसमें जो आपका x axis, y axis, ये आपका y axis है, ये आपका x axis है, ठीक है। इसमें जो आपका ये जो लेंथ अप है, ये जो रेडियस है, let us suppose radius है ए, ये रेडियस क्या है ए, वही यहाँ पे ए है, ठीक है। ये आपका x axis की और ये वाई एक्सिस है, ठीक है। और इसकी जो जनरल इक्वेशन क्या है, है जनरल इक्वेशन, ठीक है, इसकी क्या है जनरल इक्वेशन। और ये Circle है, Circle की जनरल इक्वेशन, ठीक है। इसमें आपका ए कांस्टेंट है क्योंकि रेडियस होगा फिक्स होगा, है ना, Circle का कुछ रेडियस होगा फिक्स होगा, तो ए कांस्टेंट की तरह ट्रीट करेगा, ठीक है। ये Circle है, ठीक है। बाकी इन डिटेल हम मैथ में कवर करेंगे, ठीक है। हमें यहाँ बस देखना था क्या होता है Circle, Circle कैसा होता है, Circle की जनरल इक्वेशन कितनी होती है, Ellipse कैसा होता है, Ellipse की जनरल इक्वेशन क्या है, Ellipse के फोकस पॉइंट क्या है, मेजर एक्सिस क्या है, माइनर एक्सिस क्या है, Ellipse की प्रॉपर्टी क्या है, बस हमें ये देखना है, ठीक है। तो हमें जितना चाहिए फिजिक्स में हमने basic Mathamatics हमने उतना देख लिया, ठीक है। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री यहाँ होता है खत्म। नेक्स्ट क्लास में हम बात करेंगे आपके वेक्टर पे कि वेक्टर क्या होता है, क्यों जरूरत पड़ी है हमें वेक्टर की। नेक्स्ट क्लास में बात करेंगे वेक्टर के, उसके बाद करेंगे इंटीग्रेशन। आज की क्लास को इतने ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you guys.